हलो एवरिवन तो आज मेरे एक प्यारे भ्यूवर ने मुझसे रिक्विस्ट किया है कि हनुमान जी की ड्रोइंग बनाने के लिए 3D में साती विलेज के साथ तो पहले मैं आपको हनुमान जी सिखाऊंगा उसके बाद विलेज भी ठीक है तो आपको स्केल की जरुत पड़ेगी क्यूंकि मैं आज आपको हनुमान जी उड़ते हुए सिखाऊंगा आपने सही सुना उड़ते हुए हनुमान जी को बनाना तो पहले आपको W लिखना है अब आप सोचो को कि ये W कैसे है तो आप थोड़ा सब्र करो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये W कैसे है पेज को थोड़ा टर्न करो देखा ये W है ना तो इसी तरीके से आप पहले W बना लो और ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को आपको थोड़ा सा आपको टर्न करना है तो ये बन गया हनुमान जी का कान और इसके बाद इसे मिला कर ये पूरी की पूरी हनुमान जी की फेस कम्प्लीट हो गई तो देखा कितने असानी से मैंने आपको सिखाया हनुमान जी का फेस बनाना अब बाल बनाते हैं और उसके बाद आखे बनाएंगे ठीक है अब देखो आखे बनाना सबसे मुश्किल काम है इसलिए मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ कि आखे कैसे बनानी है आपको इने स्टेप्स को फॉलो करना है ठीक है मिर दोस्त आखो को कम्प्रीट हो जाने के बाद हनुमान जी के फेस में चुनाख है, माउथ है आपको सब कुछ बनाना है तो देखो कोई चल्ली बाजी नहीं है आप अराम अराम से बनाओ और बहुत ही असानी से मैं आपको सिखा रहा हूँ आपको बस थोड़ा दीरे दीरे बनाना है गलतिया होती है तो आप इरेजर से रब करो ठीक है मेरे दोस्त और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जहां पर मैं आपको आसानी से ड्राइंग करना सिखाता हूँ ठीक है अब हम लेंगे एक स्केल और स्केल से आपको क्या करना है पुरा डाइगुनल डाइगुनल में लाइन ड्रो करनी है और एक सीधी लाइन ड्रो करनी है ये मैं क्यों ड्रो कर रहा हूँ क्योंकि हनुमान जी को उड़ते भी बनाना है ये ड्रो करने से ये होगा ना कि आपको अन्दाजा मिलेगा कि ड्वाइंग कहां से खात करनी है, अब इसके ज़स्ट नीचे एक और लाइन ड्रो करो, जो हनुमान जी की हाथ बन जाती है, अब देखो लाइन के ज़स्ट जिस डारेक्षने मैंने लाइन ड्रो किया है, उसी direction मैं बना रहा हूँ पेट को तो पेट बन जाने के बाद अब हम बनाएंगे इसके लंगोट तो पहले हमें डबलू लिखना है और ये बन गया लंगोट तो देखो आपको जल्दी वाजे नहीं करनी है और आप comments करते हो, comments में मुझे बताते हो कि आप सीख रहे हो, तो मुझे पढ़कर बहुत अच्छा लगता है और यदि आप सच में कुछ सीखते हो, तो जरूर comments में लिखो मुझे बहुत अच्छा लगता है पढ़कर अब आप पैर बना रहे हैं और आप इसे घर पर ट्राइ करो अपने दोस्तों को दिखाओ बना कर कि आपने कितना ड्रॉइंग सिखा तो ये इस तरीके से आपको दूसरा अंगली बनाना है तो ये complete हो चुका है already तो finally outline आपका complete हो गया अब आपको करना है clear तो clear करने के लिए मैं use करूँगा marker तो ये बन गया हनुमान जी का पूछ जो सबसे interesting चीज़ होता है होता है ना तो आप clear करेंगे हम लोग और हनुमान जी के बारे में कुछ भी जानते हो तो मुझे comments में लिखकर ज़रूर बताना और आपके लिए question है कि इसमें से real Arjun कौन है option आपके A और B तो इसे थोड़ा pause करके देखो और बताना मुझे कौन सही है तो finally आपको 3D दिखाना है तो क्या करना है आपको pencil color लेना है और side में हलका हलका क्या करना है color करना है इसे तरीके से आपको body में हलके हलके color करना है तो finally ये हनुमान जी complete हो गया है और आपने भी सीखा है हनुमान जी बनाने के लिए तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए take care, bye bye